So, Hey guys, Welcome back to another video इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Top 5 Best and All-Rounder Smartphone Under Rs. 11,000 So, दोस्तों, अगर आपका भी बजट 10-11,000 के आसपास है और इस प्राइज रेंज में अपने लिए इस समय पर एक All-Rounder Smartphone परचेश करने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ इंटरस्टिंग होने वाली है वैसा तो दोस्तों, इस समय पर 10-11,000 के प्राइज रेंज में काफी सारे स्मार्टफोन देखने को मिल जाएंगे बट हमने उन्ही स्मार्टफोन को इस लिस्ट में रखाया 7,000 mAh की बड़ी सी बैटरी और उसी को चार्ज करने के लिए फास्ट चार्जर का सुपोर्ट भी देखने को मिलेगा बाकि 48 मेगा पिक्सल का कोड रियर कैमरा एंड फ्रंट में 16 मेगा पिक्सल का पंच्छोल कैमरा भी देखने को मिलेगा तो अगर आप फोटोग्राफी है फिर वीडियो ग्राफी करते हैं तो आपके लिए भी बेस्ट फॉन होने वाला है अंडर 11,000 इसके अलावा अगर आप गेमिंग करते हैं तो most powerful gaming chipset भी देखने को मिल जाएगा तो no doubt guys features आपको काफी अच्छे देखने को मिल जाएंगे इन पांच इस smartphone में जो कि मैं आपको detail में बताने वाला हूँ और इसके साथ ही इन सब इस smartphone के pros and cons भी बताऊँगा रीजन बताऊँगा कि क्यों आपको buy करना चाहिए या फिर क्यों नहीं करना चाहिए तो गैस वीडियो आपके लिए काफी interesting होने वाली है वीडियो को end तक जरूर देखिए और वीडियो सुरू करने से पहले आपसे एक चोटी स्रीक्वेस्ट है आप मैंसी 96% ऐसे user है जो क करते हैं दोस्तों नंबर वन से और नंबर वन पर हमने रखा इंफिनिक्स होट 11S को अब यह फॉन इस लिस्ट का सबसे नियुएस्ट स्मार्टफोन है जानते हैं इस फॉन में हमें क्या-क्या फीचर्स देखने को मिल जाते हैं शुरुआत करेंगे डिजाइन और बिल्ड बाकि दोस्तों बैटरी के बारे में बात करें तो 5000 मिली एंपर की बड़ी सी बैटरी और उसी को चार्ज करने के लिए 18 वोट का फास्ट चार्जर का सुपोर्ट देखने को मिलेगा सौफ्वेर के बारे में बात करें तो एंडूड 11 के साथ आता है बेस्ट ओन एक्सो एक् लेकिन अभी भी काफी सारे प्री इंस्टॉल एप देखने को मिल जाएंगे जिससे आप असानी से अन इंस्टॉल भी कर पाएंगे बाकि ट्रिपल स्लोट के साथ आता है तो दो सीम और एक पेमरी कार लगा पाएंगे अब टू टू फिप्टी 6GB तक का HD कार लगा काफी चोटा कटाउट किसी और स्मार्ट में देखने को नहीं मिलेगा जिसके विज़ासे कोन्टेंट कंजब्शन में काफी मजा आने वाला है Penand Rear दोनों ही कैमरे से तक वीडियो डिकॉर्ट कर पाएंगे दोनों ही कैमरे में काफी सारे कैमरा फीचर देखने को बिल देखने को मिलेगा जो कि 12 नानोमीटर पर बेस्ट है मतलब बैटरी एफिसेंसी ठीक ठाक देखने को मिल जाएगी और दो लाग के आसपास अंतुत स्कोर भी देखने को मिल जाती है तो 11000 के नीचे आपको काफी अच्छा देखने को मिल जाएगा यह प्रोसेसर रैड्मी 10 प्राइम में भी दिया गया है डिस्प्ले के बारे में बात करें तो 6.78 इंचेस का फुल एच्डी प्लस IPS पैनल देखने को मिलेगा लेकिन 90 हर्स का रिफेसर दिया गया है और 180 हर्स का टथ सेंब्लिंग रेट भी देखने को मिल जाएगा टी टू एक्स वन का ग्लास प्रोटेक्शन दिया गया है डिस्प्ले पर तो ओवरॉल डिस्प्ले से भी आपको कोई इशू देखने को नहीं मिलेगी काफी अच्छा डिस्प्ले देखने को मिल जाता है डियूल स्पीकर देखने को मिल जाएगा हाला कि स्टीरो स्पीकर नहीं है चलिए बात करते हैं प्राइस कितनी है तो 4GB RAM और 14GB स्टोरेज के लिए 10,999 पे पे करने हुंगे तो 11,000 के बढ़ते हैं दोस्तों अगले स्मार्टफोन के तरफ और नमर टू पर हमने रखा है माइक्रो मैक्स इन नोट वन को अब यह फोन हला कि थोड़ा सा पुराना है बट काफी अच्छे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं एस कंपेर अधर स्मार्टफोन अंडर 11,000 सुरात करते इस पॉन में भी प्लास्टिक बैक और प्लास्टिक का फ्रेम ही देखने को मिलता है 8.9 mm की थिकनेस और 196 ग्राम वेट के साथ आता है तो अबरॉल डिजाइन काफी अच्छा देखने को मिल जाता है इस पॉन के बारे में मैंने दो दो वीडियो बना रख हैं अन्बॉक्सि सिनसर 48 मेया पिक्सल का दिया गया है जो की अल्टरावाइट के लिए निए और दो और सेंसर देखने को मिल जाएंगे तूमेगे जोकि मैकरोफोटो और द्याप ब्ला आते है इस फोन में आपको फ्रेंट में शोल का पैमरा देखने को मिलता है जो कि एक क्लोता स्स्माट सब्सक्राइब करेंगे इसी के साथ स्लो मोशन टाइम स्लैप HDR नाइट मोड और भी बहुत सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं सॉफ्ट्वेर के बारे में बात करें तो Android 10 के साथ बाता है बेस्ट ओन स्टोक एंड्रोइट यह इस फोन का बिग हालीटिंग फीचर से इस फोन में आपको किसी भी तरह का स्कीन देखने को नहीं मिलेगा न कोई भी ब्लोट वेर एट वगरा देखने को नहीं मिलेगा तो काफी इंट्रस्टिंग बात हो जाती है रियर साइड काफी पंची और वाइब्रेंट देखने को मिलता है प्रोसेसर के बारे में बात करें तो मीडिया टेक जी 85 का चिपसेट देखने को मिलेगा जो की एक गेमिंग चिपसेट है बेस्ट नानोमीटर फैब्रिकेशन प्रोसेस तो परफॉर्मस आपको काफी अच्छा देखने क को मिल जाएगा अराम से गेम इंजोई कर पाएंगे चाहे पब जी हो सी ओडी हो या फ्री फायर प्रैस की बात करें तो चार्ज भी रहम और चॉंसर जिबी स्टोरेज के लिए 10,999 रुपे करने होंगे मतलब यह फोन भी आपको 11,000 के आसपास देखने को मिल जाएगा तो परसनली इस फोन को मैंने यूजबी किया है काफी अच्छा स्मार्टफोन है चेक आट कर सकते हो इसका भी बैस्ट बाइल लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में और दोस्तों नंबर थी पर हमने एक ऐसे स्मार्टफोन को रखा है जिसमें हमें बड़ी सी डिस्प्ले औ आते हैं तो डिजाइन वेकरा काफी अच्छा देखने को मिल जाएगा हाला कि 238 ग्राम वेट के साथ आता है मतलब यह फोन आपको डेफिनिटली हैवी फिल होने वाला है बाकि इस फोन में आपको एंडूड 11 देखने को मिल जाएगा बेस्ट ऑन हाइए 7.6 इस फोन में भ डेखने को मिलेगा जो कि मैक्रोफोटो के लिए आता है और फोर्थ कैम्रा एए लेंस दिया घया हाला कि चार के साथ है लेकिन इस फोन में आपको अल्ट्रावाइट कैमरा देखने को नहीं मिलेगा रियर और फ्रन दोनों ही कामरे से 2K तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएं साइड मांटेड फिंगर्पिंट स्कैनर दिया गया है तो काफी सही बात हो जाती है 7000 मिली एंपर की बहुत ही बड़ी बैंटरी देखने को मिलेगे और उसी को तेजी से चार्ज करने के लिए 18 वोड का फास्ट चार्जर का सुपर देखने को मिल जाएगा तो अरौंड टू करते हैं उनके लिए यह फॉन बैस्ट रहने वाला है प्रोसेसर के बारे में बात करें तो इस फॉन में भी मीडिया टेक जी 85 का चिपसर देखने को मिलेगा जो की अगेन एक गेमिंग चिपसेट है बेस्ट ऑन 12 एनम इसके साथ ही टेकनो के तरफ से एटी गेम इंजन लिए 10,999 रुबे पे करने होंगे तो यह फॉन भी आपको 11,000 के असपास टेकने को मिल जाता है अगर आपको 7,000 मिली एंपर की बड़ी सी बैटरी बड़ी सी डिस्प्ले वाला स्मार्टफोन चीए तो डेफिनिटली यह फॉन आपके लिए बैस्ट रहने वाला है हाला कि इस फॉन में आपको किसी भी तरह का डेडिकेटी स्पीकर देखने को नहीं मिलेगा जिसके वज़े से इस फॉन का जो स्पीकर और पूट है काफी लो है तो इस बात का ध्यान रखना और दोस्तों नमर फॉर पर रखा है और टाइम फेबरेट पोको एम 3 बहुत ही कम ऐसे स साथ आता है बैक सैट में स्मच इस वगएरा नहीं आते हैं तो यह काफी सभी बात हो जाती है 9.6 mm के थिकनिस देखने को मिलती है मतलब यह फॉन थोड़ा से मोटा है और 197 गराम वेट के साथ आता है बाकि Android 10 के साथ आता है बेस्ट ओन सब्सक्राइब देखने को मिलेगा प्रैमड चली से ने क्यामरे से 30 एटेस तक वीडियो रिकॉर कर पाएंगे इसी के साथ टांस लैप HDR पैनोरोमा और भी बहुत सारी फीचर देखने को मिल जाएंगे ट्रिपल स्लोट के साथ आता है तो दो सीम औरक मेमरी कार लागा पाएंगे अप्टू 512 जीवी तक एसटी कार एक्सपैंड कर पाएंगे बाइमेटरी के लिए साइट मांटेट फिंगरपिन स्कैनर दिया गया है बागी दोस्तों बैटरी के बारें बात करें तो 6000 मिल एंपर की बड़ी सी बैटरी और उसी को तेजी से चार्ज करने के लिए 18 वोट का फाह चार्जर देखने को देखने को मिल जाएगा आउट ऑप दो बॉक्स डिस्प्ले के बारें बात करें तो 6.53 इंचेस का फुल एस्टी प्लस IPS दिस्प्ले देखने को मिलेगा स्टेंडर्ट 60 हर्च रिफ्रेसर के साथ आता है और कोर्णी गोरिला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन दिया गया है तो यह यह काफी सभी बात हो जाती है 400 नीट्स की पीक ब्रैटिंस देखने को मिलेगी पर्फॉमेंस के लिए इस फॉन में स्नैप ड्रागन 662 का ओक्टा कोर प्रोसेसर देखने को मिलेगा जो की 11 बेस्ट है मतलब बैटरी एफिसेंसी ठीक ठाक देखने को मिल जाएगा और देखने को मिल जाएगा तो अगर आपको बड़ी सी बैटरी और फास्ट चार्जर का सुपोर्ट या फिर फुल एच्टी प्लेस डिस्प्ले या फिर डिफ्रेंट सा डिजाइन तो इस फॉन को पर्चेस कर सकते हो और दोस्तों लास्त में हमने रखा है रैडमी के तरफ से देखने को मिलेगी विद 18W Quick charger तो काफी सभी बात है लेकिन इस फोन में आपको को और कैमरा सट अप देखने को मिलता है 48 में पिक्सल का प्रैमरी सेंसर दिया गया है जो कि अल्टरावाइट के लिए है और दो और सेंसर देखने को मिल जाते हैं टूटू में पिक्सल के जो और भी बहुत सारे feature देखने को मिल जाएंगे back camera में front camera में भी beauty mode night mode और भी बहुत सारे feature दिये गया है प्रोसेसर की बात करें तो snapdragon 662 का प्रोसेसर दिया गया है तो इस प्रोसेसर का काफी अच्छा performance देखने को मिला है गेमिंग मेंगरा या फिर multitasking में कोई issue देखने को नह दिया गया है Android 10 के साथ आता है और इस फोन में dual stereo speaker भी दिया गया है तो speaker output भी काफी अच्छा निकल गया आता है बाकि design वेगरा थोड़ा अलग देखने को मिलेगा comparatively अभी तक हमने जीतने भी smartphone के बारें बात किया लेकिन हाँ यह फोन भी plastic body के साथ ही आता है प्राइस की ब आस-पास ही मिल जाएगा तो ओवर ओल इस फोन में भी काफी तगरेफ फीचर से एकने को मिल जाते हैं चेक आट कर सकते हो इसका भी बैस्ट बाइलिंक इनफेक्ट सभी स्मार्टफोन के बैस्पाइल निक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे तो ज इस्टेंटली रिप्लाइब मिल जाएगा बाकि दोस्तों मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में